Welcome our YouTube channel GS with Ashu. दोस्तों, सड़सठवीं bpsc PT के लिए मॉडल सेट नंबर तीन लगाते हैं, जिसमें महत्वपूर्ण क्वेश्चन दिया गया है। जो लोग बिहार दरोगा मेंस और सीडीपीओ की तैयारी कर रहे हैं तो उन लोग को भी सेट जरूर लगाना है। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित जनपदों में से किसने सबसे पहले युद्ध में हाथियों का प्रयोग बड़े पैमाने पर किया था? तो दोस्तों, सबसे पहले युद्ध में हाथियों का प्रयोग बड़े पैमाने पर किया था मगध ने। ऑप्शन बी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, उत्तर वैदिक काल में द्विज किस संदर्भ में प्रयुक्त होता था? तो दोस्तों, उत्तर वैदिक काल में द्विज प्रयोग होता था उच्च वर्ण के लिए। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, बौद्ध संघ में भिक्षुणी के रूप में स्त्रियों के प्रवेश की अनुमति बुद्ध द्वारा दी गई थी। तो दोस्तों, बौद्ध संघ में भिक्षुणी के रूप में स्त्रियों के प्रवेश की अनुमति बुद्ध द्वारा दी गई थी वैशाली में। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपियों को किसने पढ़ा था? तो दोस्तों, ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपियों को पढ़ा था जेम्स प्रिंसेप ने। ऑप्शन सी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, प्राचीन भारत में विष्टि पद संदर्भित है। तो दोस्तों, प्राचीन भारत में विष्टि पद संदर्भित है बलाश्रम से। ऑप्शन ए हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से वह कौन सी पहली रचना है जिसमें आज के अर्थ में इतिहास में बहुत से लक्षणों का बोध होता है? तो दोस्तों, वह पहली रचना है राजतरंगिणी, जिसमें कि आज के अर्थ में इतिहास के बहुत से लक्षणों का बोध होता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, तुंगभद्रा नदी किस साम्राज्य का भरण पोषण करती थी? तो दोस्तों, तुंगभद्रा नदी जो कि विजयनगर साम्राज्य का भरण पोषण करती थी। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, गुलाम का गुलाम किसे कहा गया था? तो दोस्तों, गुलाम का गुलाम कहा गया था इल्तुतमिश को।
अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, अकबर के दरबार में सुलेखार का नाम क्या है जिसने जरी कलम या वर्ण कलम के नाम से सम्मानित किया गया था? तो दोस्तों वह सुलेखार थे मोहम्मद हुसैन कश्मीरी। मोहम्मद हुसैन कश्मीरी को जरी कलम या वर्ण कलम से सम्मानित किया गया था अकबर के द्वारा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से किस शासक ने सुलह एक कुल की नीति अपनाई थी? तो दोस्तों वह शासक थे अकबर, जो कि सुलह एक कुल की नीति अपनाई थी। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, वह प्रसिद्ध जैन आचार्य कौन थे जिसको अकबर ने बहुत सम्मानित किया था? तो दोस्तों वह आचार्य थे हरिविजय सूरी। हरिविजय सूरी जिसे कि अकबर ने बहुत सम्मानित किया था। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को सबसे पहले किस शासक ने स्वीकार किया था? तो दोस्तों लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को सबसे पहले स्वीकार किया था हैदराबाद के निजाम ने। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में भारत किनका एक सबसे बड़ा उत्पादक तथा निर्यातक देश था? तो दोस्तों उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में भारत सूत तथा गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक तथा निर्यातक देश था। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, दामिन ए को का संबंध निम्नलिखित में से किससे था? तो दोस्तों दामिन ए को का संबंध था संथाल परगना से। अगला प्रश्न देखते हैं, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का आरंभ कहाँ से हुआ था? तो दोस्तों अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का आरंभ मेरठ से हुआ था। अगला प्रश्न देखते हैं, ईश्वर चंद विद्यासागर द्वारा चलाए गए सामाजिक सुधार आंदोलन में प्रमुख था। तो दोस्तों ईश्वर चंद विद्यासागर द्वारा चलाए गए सामाजिक सुधार आंदोलन में प्रमुख था विधवा पुनर्विवाह। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, विवेकानंद ने शिकागो में आयोजित पार्लियामेंट ऑफ वर्ल्ड रिलीजन्स में भाग लिया था। तो दोस्तों विवेकानंद ने शिकागो में आयोजित पार्लियामेंट ऑफ वर्ल्ड रिलीजन्स में भाग लिया था अठारह सौ तिरानवे में।
अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, सर विलियम जोन्स ने निम्नलिखित में से किसका अंग्रेजी में अनुवाद किया था? तो दोस्तों सर विलियम जोन्स ने अंग्रेजी में अनुवाद किया था अभिज्ञान शाकुंतलम का। ऑप्शन सी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, विभाजन विरोधी आंदोलन या स्वदेशी आंदोलन के दौरान किसने राजनीतिक स्वतंत्रता किसी राष्ट्र की प्राणवायु है का नारा दिया था? तो दोस्तों राजनीतिक स्वतंत्रता किसी राष्ट्र की प्राणवायु है का नारा दिया था अरविंद घोष। ऑप्शन सी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, अल हिलाल नामक समाचार पत्र का प्रकाशन किसने आरंभ किया था? तो दोस्तों अल हिलाल नामक समाचार पत्र का प्रकाशन आरंभ किया था मौलाना अबुल कलाम आजाद ने। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, ज्वालामुखी द्वीप बैरन आइलैंड कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ज्वालामुखी द्वीप बैरन आइलैंड स्थित है भारत में। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, मैकमोहन रेखा सीमा बनाती है। तो दोस्तों मैकमोहन रेखा सीमा बनाती है भारत एवं चीन के बीच। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा भौगोलिक रूप से ग्रेट निकोबार के सबसे निकट है? तो दोस्तों भौगोलिक रूप से ग्रेट निकोबार से सबसे निकट है सुमात्रा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत के लावा पठार की अधिकतम मोटाई मिलती है। तो दोस्तों भारत में लावा पठार की अधिकतम मोटाई मिलती है महाराष्ट्र में। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत में निम्नलिखित रामसर स्थलों में से कौन सा ताजे जल का निकाय है? तो दोस्तों भारत में रामसर स्थलों में से ताजे जल का निकाय है कोलेरू झील। कोलेरू झील जो कि आंध्र प्रदेश में स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी भारत की नवीनतम पर्वत श्रेणी है? तो दोस्तों भारत की नवीनतम पर्वत श्रेणी है हिमाद्री श्रेणी।
अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित दर्रों में से किससे होकर ले जाने का रास्ता है? तो दोस्तों वह दर्रा है जोजिला। जोजिला दर्रे से होकर ले जाने का रास्ता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी एक नदी कावेरी नदी की सहायक नदी नहीं है? तो दोस्तों कावेरी नदी की सहायक नदी नहीं है, वह है इंद्रावती, जबकि हेमावती, अर्कावती तथा अमरावती यह तीनों कावेरी नदी की सहायक नदी है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, श्रीरंगपट्टनम, शिव समुद्रम तथा श्रीरंगम द्वीप किस नदी द्वारा निर्मित है? तो दोस्तों श्रीरंगपट्टनम, शिव समुद्रम व श्रीरंगम द्वीप कावेरी नदी द्वारा निर्मित है। ऑप्शन बी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित नेशनल पार्कों में से किस एक की जलवायु उष्णकटिबंधीय से उपोष्ण, शीतोष्ण और आर्कटिक तक परिवर्तित होती है? तो दोस्तों वह नेशनल पार्क है Namdapha national park. Namdapha national park की जलवायु उष्णकटिबंधीय से उपोष्ण, शीतोष्ण और आर्कटिक तक परिवर्तित होती है। नामदफा नेशनल पार्क जो कि अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, ज्वारों का संचलन अधिकतर किसके द्वारा निर्धारित होता है? तो दोस्तों ज्वारों का संचलन अधिकतर निर्धारित होता है पृथ्वी का घूर्णन के कारण। अगला प्रश्न देखते हैं, रेगुड़ शब्द किसके लिए प्रयुक्त होता है? तो दोस्तों रेगुड़ शब्द प्रयुक्त होता है काली कपासी मृदा के लिए। अगला प्रश्न देखते हैं, मलेशिया में किंटा घाटी प्रसिद्ध है। तो दोस्तों मलेशिया में किंटा घाटी प्रसिद्ध है टीन उत्पादन के लिए। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, पृथ्वी के वायुमंडल में प्रचुरता के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सी गैस दूसरे स्थान पर आती है?
तो दोस्तों, पृथ्वी के वायुमंडल में प्रचुरता के संबंध में ऑक्सीजन गैस जो कि दूसरे स्थान पर आती है और इसका परसेंट है बीस पॉइंट तिरानवे परसेंट और पहले स्थान पर आती है नाइट्रोजन गैस जिसका परसेंट है अठहत्तर पॉइंट जीरो सात परसेंट, फिर कार्बन डाइऑक्साइड गैस। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, हिम झंझावात निम्नलिखित में से किस क्षेत्र की विशेषता है? तो दोस्तों, हिम झंझावात आर्कटिक क्षेत्र की विशेषता है। ऑप्शन सी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, वर्षा की मात्रा निर्भर करती है। तो दोस्तों, वर्षा की मात्रा निर्भर करती है वायुमंडल के नमी पर। ऑप्शन बी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं, मेकांग डेल्टा कहाँ स्थित है? तो दोस्तों, मेकांग डेल्टा स्थित है वियतनाम में। ऑप्शन डी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नांकित में से कौन सी एक ठंडी महासागरीय धारा नहीं है? तो दोस्तों, एक ठंडी महासागरीय धारा नहीं है, वह है सुशिमा की धारा, जो कि ठंडी महासागरीय धारा नहीं है। जबकि कैलिफोर्निया धारा, सोमाली धारा, कनारी धारा, यह तीनों ठंडी महासागरीय धारा हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, एक मनुष्य के जीवन को पूर्ण रूप से धारणा करने के लिए आवश्यक न्यूनतम भूमि को क्या कहते हैं? तो दोस्तों, एक मनुष्य के जीवन को पूर्ण रूप से धारणा करने के लिए आवश्यक न्यूनतम भूमि को कहते हैं पारिस्थितिकीय पदछाप। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा शैवाल जैविक नाइट्रोजन निर्धारण से संबंधित है? तो दोस्तों, वह शैवाल है नीला हरा शैवाल। नीला हरा शैवाल जो कि नाइट्रोजन निर्धारण से संबंधित है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से किसके अधिकता के कारण ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है? तो दोस्तों, ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है नाइट्रेट की अधिकता के कारण। ऑप्शन सी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन वायु प्रदूषक नहीं है? तो दोस्तों, जो वायु प्रदूषक नहीं है वह है कोहरा, जबकि ओजोन, सीसा, कैडमियम यह तीनों वायु प्रदूषक हैं।
अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, ग्रीन मफलर संबंधित है। तो दोस्तों ग्रीन मफलर संबंधित है ध्वनि प्रदूषण से। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा स्वच्छ ईंधन का एक उदाहरण है? तो दोस्तों स्वच्छ ईंधन का एक उदाहरण हो जाएगा हाइड्रोजन। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से किसे मेगा डाइवर्स देश के रूप में जाना जाता है? तो दोस्तों वह देश है ऑस्ट्रेलिया, जिसे कि मेगा डाइवर्स देश के रूप में जाना जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, पसीना शरीर को ठंडा करता है क्योंकि पसीना शरीर को ठंडा करता है क्योंकि वाष्पीकरण के लिए गुप्त ऊष्मा की आवश्यकता होती है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, द्रव तापमापी की अपेक्षा गैस तापमापी अधिक संवेदी होता है क्योंकि गैस। तो दोस्तों द्रव तापमापी की अपेक्षा गैस तापमापी अधिक संवेदी होता है क्योंकि गैस द्रव की अपेक्षा अधिक प्रसार करती है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, किस स्तर या डेसिबल से अधिक की ध्वनि खतरनाक ध्वनि प्रदूषण कहलाता है? तो दोस्तों वह स्तर है 80 डेसिबल से ऊपर। 80 डेसिबल से अधिक की ध्वनि खतरनाक ध्वनि प्रदूषण कहलाता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, नेत्रदान के दौरान आंख के किस भाग का उपयोग प्रत्यारोपण के लिए किया जाता है? तो दोस्तों वह भाग है कॉर्निया। नेत्रदान के दौरान आंख के कॉर्निया भाग का उपयोग प्रत्यारोपण के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, विद्युत ऊर्जा की बचत करने तथा पर्याप्त प्रकाश पाने के लिए हम सीएफएल का उपयोग करते हैं। सीएफएल का पूरा रूप क्या है? तो दोस्तों सीएफएल का फुल फॉर्म है compact fluorescent lamp. Option D हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित विद्युत चुंबकीय विकिरणों में से किसकी आवृत्ति परिसर ऊर्जा अधिकतम होती है?
तो दोस्तों वह विद्युत चुंबकीय विकिरण है एस किरणें। एस किरणें जिसकी आवृत्ति परिसर ऊर्जा अधिकतम होती है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, प्रकाश विद्युत प्रवाह की परिघटना की व्याख्या निम्नलिखित में से किसने की है? तो दोस्तों प्रकाश विद्युत प्रवाह की परिघटना की व्याख्या अल्बर्ट आइंस्टाइन ने की थी। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा ब्रह्मांड में निर्मित प्रथम प्रकार का अणु है? तो दोस्तों ब्रह्मांड में निर्मित प्रथम प्रकार का अणु है हीलियम हाइड्राइड। ऑप्शन बी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, ल्यूमेन एकक है। तो दोस्तों ल्यूमेन एकक है ज्योति फ्लक्स का। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, ग्लूकोज को एथिल अल्कोहल में किस एंजाइम द्वारा बदल दिया जाता है? तो दोस्तों ग्लूकोज को एथिल अल्कोहल में जाइमेज एंजाइम द्वारा बदल दिया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम क्या है? तो दोस्तों बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम है NaHCO3। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, यदि मधुमक्खी आपको डंक मार दे तो निम्नलिखित में से कौन सी सर्वोत्तम औषधि होगी? तो दोस्तों सर्वोत्तम औषधि होगी बेकिंग सोडा। ऑप्शन डी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, धातुओं को एक साथ वेल्ड करने के लिए उच्च ताप की आवश्यकता होती है, ऐसा उच्च तापमान किसके दहन से प्राप्त होता है? तो दोस्तों यह प्राप्त होता है ऑक्सीजन में एसिटिलीन से। ऑप्शन ए हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी धातु शीतल जल के साथ अभिक्रिया नहीं करती है? तो दोस्तों वह धातु है सोना, जो कि शीतल जल के साथ अभिक्रिया नहीं करती है, जबकि कैल्शियम, पोटेशियम तथा सोडियम यह तीनों शीतल जल के साथ अभिक्रिया करती है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, कांसा मिश्रित धातु है। तो दोस्तों कांसा मिश्रित धातु है तांबा एवं टीन का। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा एक जीव अन्य तीन जीवों के वर्ग का नहीं है?
तो दोस्तों वह है केकड़ा, जो कि अन्य तीन जीवों के वर्ग का नहीं है, जबकि बरूथी, बिच्छू तथा मकड़ी यह तीनों एराकनियस वर्ग से संबंधित है, जबकि केकड़ा कस्ट्रेसा वर्ग से संबंधित है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा सरीसृप वर्ग के अंतर्गत नहीं आता है? तो दोस्तों जो सरीसृप वर्ग के अंतर्गत नहीं आता है वह है ऑस्ट्रिच, जबकि कछुआ, उड़न छिपकली तथा किंग कोबरा यह तीनों सरीसृप वर्ग के अंतर्गत आते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से किस जीव का रक्त सफेद होता है? तो दोस्तों वह जीव है तेलचट्टा, जिसका कि रक्त सफेद होता है। तेलचट्टा में तेरह चैम्बर पाए जाते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, प्राणी कोशिका में कोशिकीय श्वसन का स्थान कौन सा है? तो दोस्तों प्राणी कोशिका में कोशिकीय श्वसन का स्थान है माइटोकॉन्ड्रिया में। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित ऊतक प्रकारों में से किसमें संकुचनशील प्रोटीन होती है? तो दोस्तों संकुचनशील प्रोटीन होती है पेशी ऊतक में। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, वृक्क एक एंजाइम स्रावित करता है जो प्लाज्मा प्रोटीन एंजियोटेंसिनोजन को एंजियोटेंसिन में परिवर्तित कर देता है, यह एंजाइम कौन सा है? तो दोस्तों यह एंजाइम है रेनिन। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, एक व्यक्ति डायबिटीज से पीड़ित है, व्यक्ति का निम्न में से कौन सा अंग ठीक प्रकार से कार्य नहीं कर रहा है? तो दोस्तों वह अंग है अग्नाशय। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, सुई चुभाने पर निम्नलिखित अंगों में से कौन सा दर्द महसूस नहीं करेगा? तो दोस्तों वह अंग है हृदय। सुई चुभाने पर हृदय में कोई दर्द महसूस नहीं होगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, प्रोटीनों के पाचन में सहायक एंजाइम कौन सा है? तो दोस्तों प्रोटीनों के पाचन में सहायक एंजाइम है पेप्सिन। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, बच्चों में प्रोटीन की न्यूनता के कारण जो रोग उत्पन्न होता है वह कौन सा है?
तो दोस्तों, बच्चों में प्रोटीन की न्यूनता के कारण जो रोग उत्पन्न होता है वह है मरास्मस। ऑप्शन ए हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत सचिव का पद निम्नलिखित में से किसके द्वारा बनाया गया था? तो दोस्तों, भारत सचिव का पद अठारह का भारत शासन अधिनियम के द्वारा बनाया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारतीय संविधान सभा में महिला सदस्यों की कुल संख्या कितनी थी? तो दोस्तों, भारतीय संविधान सभा में महिला सदस्यों की कुल संख्या थी पंद्रह। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारतीय संविधान सभा में एकल नागरिकता का प्रावधान लिया गया है। तो दोस्तों, एकल नागरिकता का प्रावधान लिया गया है ब्रिटेन के संविधान से। ऑप्शन डी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष शब्द जोड़ा गया है। तो दोस्तों, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष शब्द जोड़ा गया है बयालीसवें संशोधन के द्वारा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद नागरिकता से संबंधित है? तो दोस्तों, वह अनुच्छेद है अनुच्छेद पाँच से ग्यारह। अनुच्छेद पाँच से ग्यारह जो कि नागरिकता से संबंधित है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत में किस न्यायाधीश को जनहित याचिका का जनक माना जाता है? तो दोस्तों, भारत में जनहित याचिका का जनक माना जाता है पीएन भगवती को। ऑप्शन ए हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, किसी गिरफ्तार व्यक्ति को न्यायालय के सामने प्रस्तुत करने हेतु न्यायालय कौन सी रिट जारी करेगा? तो दोस्तों, न्यायालय जारी करेगा बंदी प्रत्यक्षीकरण। ऑप्शन ए हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, संविधान के किस अनुच्छेद में नागरिकों के लिए एक समान नागरिक संहिता लागू करने संबंधी प्रावधान किया गया है? तो दोस्तों, संविधान के अनुच्छेद चौवालीस में नागरिकों के लिए एक समान नागरिक संहिता लागू करने संबंधी प्रावधान किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, लोकसभा के कम से कम कितने सत्र बुलाए जाते हैं? तो दोस्तों, लोकसभा के कम से कम वर्ष में दो बार सत्र बुलाए जाते हैं।
अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक के दौरान यदि लोकसभा अध्यक्ष अनुपस्थित है तो संयुक्त बैठक की अध्यक्षता निम्नलिखित में से कौन करेगा? तो दोस्तों यह अध्यक्षता करेगा लोकसभा का उपाध्यक्ष। अगला प्रश्न देखते हैं, कटौती प्रस्ताव को किसके उपस्थापन के बाद पुनः स्थापित किया जा सकता है? तो दोस्तों कटौती प्रस्ताव को समान बजट के बाद पुनः स्थापित किया जा सकता है। ऑप्शन बी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, स्थानीय स्वशासन की सर्वोत्तम व्याख्या यह की जा सकती है कि यह एक प्रयोग है। तो दोस्तों स्थानीय स्वशासन की सर्वोत्तम व्याख्या यह की जा सकती है कि यह एक प्रयोग है लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत के संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में कितने विषय हैं? तो दोस्तों ग्यारहवीं अनुसूची में उनतीस विषय दिए गए हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, पंचायत चुनाव में अनुसूचित जातियों के लिए पदों का आरक्षण किस राज्य में लागू नहीं होगा? तो दोस्तों वह राज्य है अरुणाचल प्रदेश में। पंचायत चुनाव में अनुसूचित जातियों के लिए आरक्षण अरुणाचल प्रदेश में लागू नहीं होगा, जबकि उत्तर प्रदेश, असम तथा हरियाणा यह तीनों राज्यों में लागू होंगे। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, राष्ट्रीय महिला आयोग किसके जरिए बनाया गया था? तो दोस्तों राष्ट्रीय महिला आयोग संसद द्वारा पारित अधिनियम के द्वारा बनाया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा कारक आय का घटक नहीं है? तो दोस्तों जो आय का घटक नहीं है वह है निगम कर, जबकि कर्मचारी क्षतिपूर्ति, ब्याज तथा किराया यह तीनों आय का घटक हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन लॉरेंज वक्र द्वारा मापा जाता है? तो दोस्तों लॉरेंज वक्र द्वारा मापा जाता है आय की विषमता को।
अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत में घाटे की वित्त व्यवस्था किन संसाधनों को बढ़ाने के लिए उपयोग की जाती है? तो दोस्तों, भारत में घाटे की वित्त व्यवस्था आर्थिक विकास के लिए बढ़ाने के लिए उपयोग की जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, मानव पूंजी सूचकांक निम्नलिखित में से किस अंतर्राष्ट्रीय संस्थान द्वारा जारी किया जाता है? तो दोस्तों, मानव पूंजी सूचकांक जो कि विश्व बैंक के द्वारा जारी किया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कहाँ एम एस स्वामीनाथन शोध प्रतिष्ठान स्थित है? तो दोस्तों, एम एस स्वामीनाथन शोध प्रतिष्ठान स्थित है चेन्नई में। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा संगठन कृषि विपणन और कृषि अनुकूल सुधार सूचकांक जारी करता है? तो दोस्तों, कृषि विपणन और कृषि अनुकूल सुधार सूचकांक जारी करता है नीति आयोग। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत में निगम कर किसी कंपनी की आय पर लगाया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी मद में निगम कर शामिल नहीं है? तो दोस्तों, वह मद है परिसंपत्तियों की विक्रय प्राप्ति पर। परिसंपत्तियों की विक्रय प्राप्ति पर निगम कर शामिल नहीं है, जबकि व्यवसाय से लाभ, पूंजीगत अभिलाभ, प्रतिभूतियों पर ब्याज, यह तीनों पर निगम कर शामिल है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा एक राजकोषीय नीति के तीन मूल उद्देश्यों में शामिल है? तो दोस्तों, राजकोषीय नीति के तीन मूल उद्देश्यों में शामिल है समृद्धि। ऑप्शन डी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत में प्रत्यक्ष कर निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो दोस्तों, भारत में प्रत्यक्ष कर संबंधित है आयकर से। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, किसी देश का भुगतान संतुलन किसका व्यवस्थित अभिलेख है? तो दोस्तों, किसी देश का भुगतान संतुलन किसी निर्धारित समय के दौरान सामान्यतः एक वर्ष में किसी देश का समस्त आयात और निर्यात का लेन देन का अभिलेख है। ऑप्शन ए हो जाएगा सही।
अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा एक व्यापार संतुलन को सर्वोत्तम वर्णित करता है? तो दोस्तों व्यापार संतुलन को सर्वोत्तम वर्णित करता है जब वस्तुओं और सेवाओं के आयात और निर्यात में संतुलन हो। ऑप्शन सी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में विदेशी मुद्रा के कोषों का संरक्षक कौन है? तो दोस्तों भारत में विदेशी मुद्रा के कोषों का संरक्षक है भारतीय रिजर्व बैंक। अगला प्रश्न देखते हैं, ड्यूटी ड्रॉ बैंक का आशय क्या है? तो दोस्तों ड्यूटी ड्रॉ बैंक का आशय है निर्यातकों को आयात शुल्क की वापसी। ड्यूटी ड्रॉ बैंक का आशय है निर्यातकों को आयात शुल्क की वापसी। अगला प्रश्न देखते हैं, व्यापार करने की सुविधा का सूचकांक की घोषणा कौन करता है? तो दोस्तों व्यापार करने की सुविधा का सूचकांक घोषणा करता है विश्व बैंक। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस अंतर्राष्ट्रीय संस्थान द्वारा यात्री एवं पर्यटन प्रतिस्पर्धात्मक रिपोर्ट जारी की जाती है? तो दोस्तों वह संस्थान है विश्व आर्थिक मंच। विश्व आर्थिक मंच के द्वारा यात्रा एवं पर्यटन सूचकांक जारी किया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, बिहार राज्य के निम्न में से किस जिले में वाल्मीकि वन्यजीव अभयारण्य अवस्थित है? तो दोस्तों वाल्मीकि वन्यजीव अभयारण्य अवस्थित है पश्चिमी चंपारण में। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा बिहार राज्य का सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात वाला जिला है? तो दोस्तों बिहार राज्य का सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात वाला जिला है किशनगंज। ऑप्शन बी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा बिहार का सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला है? तो दोस्तों बिहार का सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला है पटना। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, बिहार राज्य के निम्न में से कितने जिले झारखंड राज्य की सीमा से लगे हैं? तो दोस्तों बिहार राज्य के आठ जिले झारखंड राज्य की सीमा से लगे हैं।
अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्न में से कौन सा महाजनपद अंग की राजधानी थी? तो दोस्तों अंग की राजधानी थी चंपा। ऑप्शन ए हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, बिहार राज्य में डच व्यापारियों का आगमन सर्वप्रथम कब हुआ था? तो दोस्तों बिहार राज्य में डच व्यापारियों का आगमन सर्वप्रथम हुआ था 1632 ईस्वी में। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, स्वतंत्रता से पूर्व बिहार राज्य में कांग्रेस का सैंतीसवां अधिवेशन कहाँ आयोजित किया गया था? तो दोस्तों बिहार राज्य में कांग्रेस का सैंतीसवां अधिवेशन आयोजित किया गया था गया में। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्न में से कब गांधी जी ने बिहार विद्यापीठ की स्थापना की थी? तो दोस्तों गांधी जी ने बिहार विद्यापीठ की स्थापना की थी 6 फरवरी 1921 को। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्न में से कौन सा अभयारण्य बिहार राज्य के भागलपुर में अवस्थित है? तो दोस्तों बिहार राज्य के भागलपुर में अवस्थित है वह अभयारण्य का नाम है विक्रमशिला गंगई डॉल्फिन अभयारण्य। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, बिहार राज्य के निम्न में से किस जिले में डोलोमाइट रूपी खनिज अयस्क पाया जाता है? तो दोस्तों डोलोमाइट रूपी खनिज अयस्क पाया जाता है रोहतास जिले में। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, बिहार विधानसभा के लिए निर्धारित सदस्यों की कुल संख्या कितनी है? तो दोस्तों बिहार विधानसभा के लिए निर्धारित सदस्यों की कुल संख्या है 243। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, बिहार राज्य का निम्न में से कौन सा जिला कोसी प्रमंडल से संबंधित नहीं है? तो दोस्तों वह जिला है भागलपुर, जो कि कोसी प्रमंडल से संबंधित नहीं है, जबकि मधेपुरा, सहरसा तथा सुपौल यह तीनों कोसी प्रमंडल से संबंधित है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, बिहार राज्य के निम्न में से किस जिले में चौमुखी महादेव मंदिर अवस्थित है? तो दोस्तों चौमुखी महादेव मंदिर अवस्थित है वैशाली में। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, वर्तमान समय में बिहार राज्य में नगर निगम की कुल संख्या कितनी है?
तो दोस्तों, बिहार राज्य में नगर निगम की कुल संख्या है बारह। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, वित्तीय वर्ष 2021-22 में बिहार राज्य का राजकोषीय घाटा राज्य के सकल घरेलू उत्पाद का कुल कितने प्रतिशत है? तो दोस्तों, वित्तीय वर्ष 2021-22 में बिहार राज्य का राजकोषीय घाटा राज्य के सकल घरेलू उत्पाद का 2.97 परसेंट है। ऑप्शन बी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, हाल ही में बिहार का कौन सा शहर पहला कचरा मुक्त शहर बन गया है? तो दोस्तों, वह शहर है सुपौल। सुपौल जो कि बिहार राज्य का पहला कचरा मुक्त शहर बन गया है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, हाल ही में किस खिलाड़ी ने सातवां बैलन डी और खिताब जीता है? तो दोस्तों, वह खिलाड़ी है लियोनेल मेसी, जिन्होंने सातवां बैलन डी और खिताब जीता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, हाल ही में स्टैंडर्ड एंड पुअर्स ने भारत का आर्थिक विकास कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो दोस्तों, यह अनुमान है 9.5 परसेंट का। स्टैंडर्ड एंड पुअर्स ने भारत का आर्थिक विकास 9.5 परसेंट रहने का अनुमान लगाया है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, केंद्र सरकार का महत्वाकांक्षी कार्यक्रम ग्राम उज्ज्वला योजना बिहार के किस जिले से शुरू की गई है? तो दोस्तों, केंद्र सरकार का महत्वाकांक्षी कार्यक्रम ग्राम उज्ज्वला योजना बिहार के भोजपुर जिले से शुरू की गई है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, हाल ही में किसे राष्ट्रीय रक्षा कॉलेज का प्रमुख नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों, राष्ट्रीय रक्षा कॉलेज का प्रमुख नियुक्त किया गया है मनोज कुमार मागो को। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का स्थान कितना है? तो दोस्तों, क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का स्थान है बारहवां और पहले तेरहवां था। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, इटालियन ओपन 2021 का खिताब किस खिलाड़ी ने जीता है? तो दोस्तों, इटालियन ओपन 2021 का खिताब जीता है राफेल नडाल ने। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, हाल ही में बिमस्टेक देशों के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास पानेक्स 21 कहाँ आयोजित किया गया था?
तो दोस्तों पानेक्स 21 आयोजित किया गया था पुणे में। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, हाल ही में भारत और किस देश के बीच रिकॉर्ड 28 समझौतों पर हस्ताक्षर हुए हैं? तो दोस्तों भारत और रूस देश के बीच रिकॉर्ड 28 समझौतों पर हस्ताक्षर हुए हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, 100% सतत विमानन ईंधन का उपयोग करने वाली विश्व की पहली एयरलाइन कौन सी बनी है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो दोस्तों 100% सतत विमानन ईंधन का उपयोग करने वाली विश्व की पहली एयरलाइन बनी है ब्रिटिश एयरवेज। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, 1971 charge of the Gorkha and other stories पुस्तक को किसने लिखा है? तो दोस्तों 1971 charge of the Gorkha and other stories को लिखा है रचना बिष्ट रावत ने। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, हाल ही में भारत और किस देश के बीच एकोवेरिन संयुक्त सैन्य अभ्यास का ग्यारहवां संस्करण आयोजित किया गया है? तो दोस्तों यह आयोजित किया गया है मालदीव के साथ। एकोवेरिन संयुक्त सैन्य अभ्यास जो कि भारत और मालदीव के बीच आयोजित किया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, टोक्यो ओलंपिक 2020 में मीराबाई चानू ने किस भार वर्ग में रजत पदक जीतते हुए भारत को पहला पदक दिलाया? तो दोस्तों टोक्यो ओलंपिक 2020 में मीराबाई चानू ने उनचास किलोग्राम वर्ग में रजत पदक जीतते हुए भारत को पहला पदक दिलाया था। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, हाल ही में चौरासी कोसी परिक्रमा मार्ग को राष्ट्रीय राजमार्ग का दर्जा दिया गया, यह किस राज्य से संबंधित है? तो दोस्तों यह संबंधित है उत्तर प्रदेश राज्य से। चौरासी कोसी परिक्रमा मार्ग को राष्ट्रीय राजमार्ग का दर्जा दिया गया, यह उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, हाल ही में कौन सा देश यूनाइटेड किंगडम से अलग होकर पूरी तरह गणतांत्रिक देश बन गया है? तो दोस्तों वह देश है बारबाडोस। बारबाडोस जो कि यूनाइटेड किंगडम से अलग होकर पूरी तरह गणतांत्रिक देश बन गया है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, हाल ही में किस देश की फिल्म निर्देशक नाओमी कवासे यूनेस्को की गुडविल एम्बेसडर बनी है?
तो दोस्तों, जापान देश की फिल्म निर्देशक नाओमी कवासे यूनेस्को की गुडविल एम्बेसडर बनी है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, हाल ही में इक्यानवा दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किस प्रसिद्ध फिल्म अभिनेता को दिए जाने की घोषणा की गई है? तो दोस्तों, इक्यानवा दादा साहेब फाल्के पुरस्कार रजनीकांत अभिनेता को दिए जाने की घोषणा की गई है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, बिहार के किस जिले में 11 से 13 दिसंबर के बीच आयुर्वेद पर्व का आयोजन किया गया? तो दोस्तों, वह जिला है नालंदा में। नालंदा जिले में 11 से 13 दिसंबर के बीच आयुर्वेद पर्व का आयोजन किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, 17 से 20 दिसंबर तक आयोजित होने वाली नेशनल फिस्ट बॉल चैंपियनशिप की मेजबानी किस राज्य को मिली है? तो दोस्तों, 17 से 20 दिसंबर तक आयोजित होने वाली नेशनल फिस्ट बॉल चैंपियनशिप की मेजबानी बिहार राज्य को मिली है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, हाल ही में किस राज्य या केंद्रशासित प्रदेश द्वारा कोरोना की पहली और दूसरी लहर के कोरोना योद्धाओं का स्मारक बनाने का फैसला किया गया है? तो दोस्तों, वह केंद्रशासित प्रदेश है दिल्ली, जहां की कोरोना की पहली और दूसरी लहर के कोरोना योद्धाओं का स्मारक बनाने का फैसला किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, वर्ष 2021 में पद्म पुरस्कार से सम्मानित एक आदिवासी महिला तुलसी गौड़ा का संबंध किस क्षेत्र से है? तो दोस्तों, तुलसी गौड़ा का संबंध है पर्यावरण संरक्षण से। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत रत्न पुरस्कार का आकार कैसा होता है? तो दोस्तों, भारत रत्न पुरस्कार का आकार होता है पीपल के पत्ते की तरह। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, हाल ही में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम किस खिलाड़ी के नाम पर कर दिया गया है? तो दोस्तों, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद के नाम पर कर दिया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, 30 अगस्त 2021 को किस भारतीय महिला खिलाड़ी ने टोक्यो पैरालंपिक के 10 मीटर एयर स्पर्धा एस एच वन में स्वर्ण पदक जीता है?
तो दोस्तों वह महिला खिलाड़ी का नाम है अवनी लेखरा। ऑप्शन ए हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, टोक्यो पैरालंपिक में भारत के कुल कितने खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया था? तो दोस्तों टोक्यो पैरालंपिक में भारत के कुल चौवन खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया था। दोस्तों आगे दस क्वेश्चन मैथ के दिए गए हैं, जिनको भी बनाना हो तो वो वीडियो पॉज करके बना सकते हैं। मैं सभी का आंसर बता देता हूँ। एक सौ इकतालीस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। एक सौ बयालीस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। एक सौ तैंतालीस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। एक सौ चौवालीस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। एक सौ पैंतालीस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। एक सौ छियालीस का आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी। एक सौ सैंतालीस का आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी। एक सौ अड़तालीस का आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी। एक सौ उनचास का आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी। एक सौ पचास का आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए।